हाई फूडीज वल्कम तु माई चैनल फ्रेंट्स बहुत पार ऐसा होता है कि हमारे गर में विब्ड क्रीम या फिर ट्रेश क्रीम अवेलिबल नहीं होता है केक डेक्रेशन के लिए तो आज मैं आपको बिना क्रीम के आप कैसे आइसिंग प्रिपेर कर सकते हैं इसकी रेसिपी बताऊंगी तो चली फटा फट विडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक पैन में आधा कब दूद ले लेंगे इसके लिए हमें बहुत जादा इंग्रीडेंट्स नहीं चाहिए अब इसमें मैं दो चमच चीनी डाल देती हूँ और इसके बाद मैं इसमें एक चमच Κौनफलॉर अट कर रही हूँ अभी हमारी gas बंदी है पहले हम conflore को अच्छी तरह से mix कर लेते हैं और जब अच्छी तरह से conflore mix हो जाएगा तब हम इसे gas को on करेंगे और एकदम slow आज पे रखेंगे तो यह आप देख सकते हैं conflore अच्छी तरह mix हो चुका है अब मैं gas को on कर देती हूँ और इसे इसी तरह हिलाती रहेंगे हम continuously नहीं तो जो conflore है वो नीचे जमने लगता है और जलने का खत्रा होता है तो यह आप देख सकते हैं gas एकदम slow है मेरी और मैं इसे continuously चला रही हूँ चीनी और corn flour अच्छी तरह से melt हो रहा है और इसमें mix हो रहा है और यह बहुत जल्दी थेख हो जाता है इसमें हमें बहुत जादा time में लगता है तो यह आप देख सकते हैं लगभग 2 मिनिट हो चुके हैं और 2 मिनिट के अंदर ही यह थेख हो चुका है सूप जैसा texture आ चुका है इसका हमें इसे लगभग 30 से 40 सेकेंड और चलाना है इसी तरह से आपको समझ में आ जाएगा इस तरह से जो यह बुलबुले बन रहे हैं तो इसका मतलब कि यह हो चुका है अब हम गैस को आफ कर देते हैं और इसे अभी भी हमें चलाता ही रहना है क्योंकि हमारा जो पतीला है वह अल्रेडी गरम है तो यह लग सकता है निज्जे की तरफ कॉन फ्लॉर है तो ध्यान रहें आप इसे continuously इसी तरह से चलाते रहें जब हलका से ठंडा हो जाईए बैडर तो आपको चलाना बंद कर देना है और फिर इसे आप ठंडा होने के लिए रख दीजिए ठंडा होने के बाद आप इस तरह का टेक्श्चर देखेंगे इसका यह देखिए क्रीमी टेक्श्चर अल्रेडी आ चुका है बहुत अच्छा थिक हो चुका है अगर आपको और थिक चाहिए तो आप इसे 15-20 में तक रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं अब हम इसे कैसे भरते हैं यह मैं बता देती हूं आपको सिंपल किसी भी आप दूद का पैकेट ले लिजी और ग्लास के उपर उसका जो टिप होता है न कॉर्णर वहां से आप नीजे की तरफ इसे रखिए और इसमें आप धीरे-धीरे चमत से इसे फिल कर दीजे आप कोई भी आइसिंग बैग का भी इस्तिमाल कर सकते हैं सिंपल गनाज की केक बनाते हैं डेकुरेशन के लिए तो उसके उपर आप वाइट कलर से अगर हैपी बर्ट या इस तरह से लिखना चाहते हैं तो यह बेस्ट ऑप्शन है आपको अलग से क्रीम फेटने की जरुरत बिल्कुल भी नहीं है वेब क्रीम बनाने के जरुरत नहीं है इ अपने फ्रेंड के साथ भी जरुर शेयर कीजिए और चैनल को सब्स्राइब करना मत बुलिए हम फिर मिलेंगे अपनी अगली रसोई में वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया